नमस्ते दोस्तों मैं हूँ कंचन शुकला और एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाओंगी एक पंडिजी रानी के पास जाकर डेली राम कथा सुनाते हैं और अंत में कथा समाप्थ होने के बाद वो कहते हैं कि राम मिले तो बंधन तूटे वही पर एक पिंजडे में तोता ब दो-चार दिन मलब ऐसे चलता रहता है और वह सोचते हैं कि पता नहीं रानी क्या सोचेगी और लोग क्या सोचेंगे मैं जूट बोल रहा हूं तो अपने गुरु क्यों सारा हाल सुनाते हैं तो गुरु जी तोते के पास जाते हैं तोते से कहते हैं कि तुम ऐसा क्यों बोल राजाब कर रहे थे तो मैं भी राम-राम कहने लगा तो उन लोगों ने सुना और मैं एक संत जो थे उन्होंने मुझे पकड़ लिया और पिंजड़े में बंद कर लिया और मुझे एक-दो श्रूक सिखा दिये तो मैं लोग भी कहने लगा तब यहां पर एक सेड़ जी आ है उन्होंने मुझे उस संत से खरीद लिया और मुझे चांदी के पिंजडे में बंद कर दिया धीरे-धीरे मेरा बंधन और बढ़ता ही गया और उसने जो सेड़ था उसने राजा को से अपना काम निकलवाने के लिए कोई और राजा को जो है पहार के रूप में दे दिया और कि रानी धार्मिक प्रवत्ति की थी तो राजा ने रानी को दे दिया अब रानी ने मुझे सोने के पिंजड़े में बंद कर दिया और मैं ऐसे ही बस पिंजड़े में ही बंद हो गया और राम नाम का जाप करता हूं तो मैं कैसे कहूं कि राम का नाम जब के जो है मेरा बंधन चुटेगा तो जो गुरू थे उन्होंने कहा कि ऐसा करो आज साम को जो है तुम कुछ मत बोलना और जब पंडित कथा सुनाएं तो तुम जो है कुछ मत बोलना बस चुपचाप आंखे बंद करके लेटे रहना और रानी को लगेगा कि तुम मर गए हो तुम पिंजड़ा जो गया और वह रानी जो को देखने के लिए पिजड़ा खोलती है और उड़ जाता है उड़ते उड़ते तो तो कहता है कि संत मिले तो बंधन शूते तो कहानी का मतलब यही है कि कि सास्त्र पढ़़ों कितना भी घ्यान कर लो गुरू के मिलने के बाद ही सच में हमारे बंधन ठूटते हैं गुरु ही हमें संत जो है संत गुरु जो हैं उम हमें रास्ता बताते हैं कि इसमारा बंधन कैसे चुटे और भगवान तक जाने का रास्ता बताते हैं तो कहानियां अगर कि ए